क्या अपनी स्क्रिप्ट की कॉपी के लिए कोई डिरेक्टर इतना भेचैन हो सकता है कि वो हेलिकॉप्टर मंग वाले और आठ हदार फीट की उडान भरे बात तो हैरान करने वाली है मगर है सच किस्सा है देवानंद की फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा का देव साहब काटमंडू में फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा की शूटिंग कर रहे थे एक दिन शूटिंग के दौरान उन्हें देखा कि एक नौजवान दूर खड़ा बड़े गोर से उनकी शूटिंग देख रहा है देव साहब ने किसी को कहा भई पता करो ये कौन है उन्हे जब पता चला कि वो लड़का वहां के राजकुमार ग्यानेंद्र है तो देव साहब ने उन्हें बाकाइदा अपने साथ बहने के लिए इन्वाइट किया उस दिन शूटिंग दुपहर को ही खत्म कर दी गई क्योंकि देव साहब अगले दिन की लोकेशन देखना चाहते उन्हें अपने हाथों से बहुत सारे नोट्स लिखे वे थे जब स्क्रिप्ट कहीं नहीं मिली तो देव साहब को अंदेशा हुआ कि हो नहो स्क्रिप्ट पहाड परी चुट गई सब ने मना किया कि सक्रिप्प के लिए पहाड पर जाने का कोई फाइदा नहीं है पर देव साहब बस देव साहब नहीं माने समस्या यह थी कि देव साहब जो हेलिकॉप्टर इस्तमाल कर रहे थे वो दर असल युनिसेफ का था और उसका पाइलिट जा चुका अब काठमांडू में जो दूसरा हेलिकॉपटर था वो प्रिंस ग्यानेंद्र के पिता श्रीका था तो उन्हें तुरंद फोन लगवाया गया और कुछी पलो में हेलिकॉपटर देव साहब के सामने हाजिए था देव सहाब हेलिकॉप्टर में बैटकर पहाड़ पर पहुचे और लगे अपनी स्क्रिप्प ढूणने, वो दिवानों की तरह इधर दर भाग रहे थे, पेड़ों को पहचानने की कोशिश कर रहे थे, अंधेरा होने लगा था, पाइलेट ने सला दी कि जतनी जल्दी हो सके उन्हें वापस लौटना चाहिए, देव सहाब थके हारे निराश होकर हेलिकॉप्टर की तरफ लौटने ही लगे थे, कि अचानक उन्हें देखा कि एक जाड़ी में कुछ पन्ने परबा रहे हैं, वो दौड कर गए, देखा उनके स्क्रिप्ट धलान पर एक जाड़ी में जटकी पड़ी थी, छूटती तो हमेशा के लिए गुम हो जाती है, लाइट्स कैमरा किसे में देवानंद की दिवानगी का ये किसा भी खूब है